Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं dhaba style dum aloo, जो बहुत ही डिलीशियस बनते हैं, बहुत चटपटे बनते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर भी तैयार हो जाते हैं। वन पॉट मील है, बनाने में आपको ज़्यादा झंझट नहीं करना पड़ेगा। घर में आपके जो भी बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं उसके साथ ये बनकर तैयार हो जाएंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो dhaba style dum aloo बनाने के लिए सबसे पहले हमने जो कुकर है उसको गैस पर चढ़ा दिया है। अब जैसे ही हमारा कुकर गर्म हो जाएगा उसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल। आप ये आलू सरसों के तेल में बनाएंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। इसके बाद जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डाल देंगे खड़े गरम मसाले। मैंने यहाँ पर बहुत ही कम मसाले यूज़ किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक तेज पत्ता, छोटी सी दालचीनी की स्टिक, एक बड़ी इलायची, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच हींग का इस्तेमाल किया है। अब इन सारे खड़े मसालों को हम अच्छे से आधे मिनट तक रोस्ट करेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे फाइनली कटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। यहाँ पर मैंने इनको बारीक बारीक कट कर लिया है। यहाँ पर हमें मसाले को पीसने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसी के साथ मैंने अब इसमें डाला कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ प्याज, और ये सारी चीज़ें हमें अच्छे से रोस्ट करनी है। प्याज हमें एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करना है मीडियम फ्लेम पर। पेशेंस के साथ आप बहुत ही अच्छे से इन सारी चीज़ों को रोस्ट कीजिए। फिर देखिए आपके dum aloo कितने डिलीशियस बन के तैयार होते हैं। और देखिए यहाँ पर जो प्याज है वो काफ़ी अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुका है, लेकिन अभी हम इसको और इसी तरीके से चलाएंगे। एक बार ये dum aloo आप अपने घर में बनाकर ज़रूर देखिए, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसके बाद अब मैंने इसमें डाला करीब डेढ़ चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर। ये स्पाइसी नहीं होता है इसीलिए मैंने इसको डेढ़ चम्मच डाला है। इसी के साथ मैंने डाला आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें धनिया पाउडर ज़्यादा डलता है तो हमने डाला दो चम्मच इसमें धनिया पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं जिससे कि हमारे जो मसाले हैं वो जले नहीं। और अब बस इनको आप अच्छी तरीके से रोस्ट कीजिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर जब तक कि इसमें से तेल रिलीज़ नहीं हो जाता। आप ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं कि ये देखने में ही बहुत अच्छी लग रही है, कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला है, साथ ही मैंने इसमें डाला करीब एक बड़ा चम्मच अमचूर पाउडर। जी हाँ, मैंने यहाँ पर अमचूर पाउडर का यूज़ किया है। हम यहाँ पर टमाटर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। ज़रूरी नहीं कि आप हर सब्जी में टमाटर डालें, कभी आप बिना टमाटर के भी सब्जी बनाकर देखिए, बहुत ही डिलीशियस बनती है। तो देखिए यहाँ पर हमारी ग्रेवी एकदम बनकर तैयार हो चुकी है और ये बिल्कुल भी नहीं लग रही है कि हमने सारी चीज़ें इसमें बारीक बारीक चॉप कर कर डाली थी। और यहाँ पर इसमें से अब तेल भी रिलीज़ हो चुका है। बहुत ही अच्छे से ये कुक हो चुकी है। इसी स्टेज तक आपको कुक करना है। तो इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे अपने ये बेबी पोटैटोज़। ये मैंने रॉ पोटैटोज़ लिए हैं, इनको मैंने बॉईल नहीं किया है, बस इनको कट किया, अच्छे से वॉश किया, इसके बाद इनको फोक की हेल्प से प्रिक कर लिया और बस इसमें मिक्स कर दिया। अब हम इसको कर देखिए इस तरीके से मैंने इसको प्रिक किया था।
अब हम करीब इसको पाँच से सात मिनट तक इसी तरीके से फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। आपको ये बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, किसी बड़े स्पून की हेल्प से आप इसको आराम से फ्राई कीजिए पाँच से सात मिनट तक। ऐसा करने से ही हमारे dum aloo जो हैं वो बहुत ही डिलीशियस बनेंगे। तो इसके बाद अब मैंने इसमें डाला करीब एक कटोरी फ्रेश कोरिएंडर। जी हाँ, धनिया आप जितना ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं उतना कीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो धनिया ऐड करने के बाद भी हम इसको अच्छे से चलाते हैं करीब दो तीन मिनट तक इसको इसी तरीके से आप चलाते रहिए। आलूओं को आप बहुत अच्छे से फ्राई कीजिए जिससे जो मसाला है वो उसमें अच्छे तरीके से कोट हो जाए। इसके बाद मैंने इसमें डाला आधा कप पानी। पानी का हम यहाँ ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमें बहुत ही पानी वाले dum aloo बिल्कुल भी नहीं बनाने हैं। अब बस कुकर की आप दो विसल आने तक इसको पकाइए। दो विसल आने के बाद आप इसको दम पर छोड़ दीजिए। जब सारी स्टीम इसकी निकल जाए उसके बाद आप अपने कुकर को ओपन कीजिए और देखिए यहाँ पर हमारे डिलीशियस से dhaba style dum aloo बनकर तैयार हैं। इसको आप गरम गरम रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ या फिर जीरा राइस के साथ एंजॉय कीजिए, ये आपको बेहद पसंद आएंगे। अगर आपको ये आसान सी रेसिपी पसंद आई है, ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys. Thank you for watching my video. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।